Hello friends, NIDHISHRI ACADEMY से मैं हूं आशीष और मेंस बहुत बेहद करीब है, दो ढाई महीना बचा है मेंस के लिए। ऐसे में बहुत सारे टॉपिक्स ऐसे हैं मेंस के सिलेबस में जिनके बारे में आपको मैटर नहीं मिल पाता है। बहुत ही अजीबोगरीब टॉपिक है, कई सारे टॉपिक तो नए ऐड किए गए हैं। तो NIDHISHRI ACADEMY ने ये सोचा है कि आप लोगों को सबसे पहले उन टॉपिक्स को पढ़ाया जाए जिनके मैटर बहुत आसानी से उपलब्ध नहीं हो पाते। तो आज हम लोग शुरू करने जा रहे हैं बुंदेला डायनेस्टी के बारे में। बहुत सारी डायनेस्टी हम लोग ने पहले भी पढ़ ली है, ऑल राइट। जैसे Bhopal State के बारे में हम लोग ने पढ़ा है, Scindia State के बारे में हम लोग ने काफ़ी कॉम्प्रिहेंसिव तरीके से पढ़ा है। तो आज हम लोग पढ़ेंगे थोड़ा बुंदेलखंड के बारे में और बुंदेला डायनेस्टी के बारे में। तो ये लेक्चर काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाला है, बने रहिए मेरे साथ इस लेक्चर में और आपको जानने को बहुत कुछ मिलेगा। अ, बुंदेलखंड, सबसे पहले तो बुंदेलखंड का आप लोग मैप देख लीजिए। तो इसमें कुछ ऐसे ज़िले हैं जो उत्तर प्रदेश में आते हैं, कुछ ज़िले ऐसे हैं जो मध्य प्रदेश में आते हैं। तो जैसे झांसी, हमीरपुर, महोबा, बांदा, ललितपुर और चित्रकूट का काफ़ी ज़्यादा पोर्शन यूपी में आता है। चित्रकूट का कुछ पोर्शन जो है एमपी में भी आता है। तो अगर हम लोग बुंदेलखंड की मिडीवल हिस्ट्री की बात करें, यानी कि पोस्ट गुप्ता पीरियड की बात करें, तो बुंदेलखंड पर प्रीडोमिनेंटली किन किन डायनेस्टीज़ ने रूल किया है। तो सबसे पहले तो हम लोग देख लेते हैं चंदेलाज। तो चंदेला कौन थे? Chandelas were feudatories of Kannauj Pratihars. ये कन्नौज प्रतिहार के सामंत थे और इनकी कैपिटल थी जेजाक भुक्ति। ऑलराइट। तो जब प्रतिहार्स वीक होने लगे होंगे, क्योंकि जो, अ, आपने जा, आप जानते होंगे कि पोस्ट गुप्ता पीरियड ये जो तीन डायनेस्टी थी, पाल, प्रतिहार और, अ, Rashtrakuta, they were continuously on war. अगर आप देख सकते हैं ये कि, अ, गुर्जर प्रतिहार, पालाज एंड राष्ट्रकूटाज, इनका कंटिन्यूअस टसल होता था। तो बिकॉज ऑफ देयर टसल बहुत सारी छोटी-छोटी डायनेस्टीज़ निकल कर आई, जैसे परमार डायनेस्टी आ गई, चंदेल डायनेस्टी आ गई। ये सब लोग कहीं ना कहीं से, अ, प्रतिहार से या कुछ ऐसी डायनेस्टीज़ हैं जो राष्ट्रकूटाज से, अगर आप ईस्ट इंडिया में चले जाएंगे तो बहुत सारी ऐसी छोटी-छोटी डायनेस्टी मिलेंगी जो पालाज से रिलेटेड है या पालाज के फ्यूडेटरीज थे, सामंत थे उनके। जब भी क्या होता है कि सेंट्रल एडमिनिस्ट्रेशन जो होता है ना वीक होता है, तो उसके गवर्नर जो है इंडिपेंडेंट होने लगते हैं कि भाई अब राजा के अंडर रूल नहीं करना, अब हमें अपना इंडिपेंडेंट किंगडम कार्व आउट करना है। तो कुछ ऐसा ही हुआ होगा, प्रतिहार्स वीक हो रहे होंगे और चंदेलाज उभर के सामने आ गए। तो जो चंदेलाज मतलब उस चंदेलाज के जो संस्थापक थे नानुक, उन्होंने जेजाक भुक्ति में अपना रूल स्टैब्लिश किया। अ, अब देख लेते हैं कि बुंदेलाज की मिथिकल ओरिजिन क्या है। मिथिकल ओरिजिन मतलब ये है कि इसका हिस्ट्री से कोई लेना देना नहीं है, एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से भी इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन बस ये है कि आपको थोड़ी सी फील आ जाए कि भाई इनकी उत्पत्ति कैसे हुई। इसके बारे में, अ, छत्रसाल के जो राजकवि थे गोरेलाल, उन्होंने भी लिखा है।
बनारस के एक राजा थे वीरभद्र, ठीक है, उनके बेटे का नाम था हेमकरण या पंचम, उनके टोटल थे तीन बेटे। अब क्या हुआ कि जो सबसे बड़ा था हेमकरण, जिसको पंचम भी कहते हैं और जिसका नाम जगदास भी है, इस नाम से भी जाना जाता है, उसको क्या है अपने किंगडम में प्रॉपर शेयर नहीं मिला। जो वॉर ऑफ सक्सेशन होती है ना कि भाई राजगद्दी कौन संभालेगा, तो इसके साथ चीटिंग हो गई हेमकरण के साथ। हेमकरण चला गया मिर्ज़ापुर विंध्यवासिनी टेम्पल, विंध्यवासिनी देवी के मंदिर में, और वहाँ पे उसने पेनेंस करना शुरू कर दिया। अपना सर काटने ही वाला था, तो जैसे ही सर काटने वाला था कि खून की पहली बूंद जैसे ही ज़मीन को टच हुई, विंध्यवासिनी देवी प्रकट हो गई। उन्होंने इसको वरदान दे दिया। ये वरदान दिया कि पंचम का जो बेटा होगा वो छत्रपति बनेगा, वो बहुत बड़ा राजा बनेगा, ऐसा कुछ वरदान दिया। तो चूंकि रक्त की बूंद गिरने से विंध्यवासिनी देवी प्रकट हुई, इसलिए इस डायनेस्टी का नाम पड़ गया बुंदेला। तो बुंदेला डायनेस्टी की कुल देवी भी विंध्यवासिनी देवी ही है, इनका मंदिर मिर्ज़ापुर में है। तो ये है पूरी कहानी, एग्ज़ाम पॉइंट ऑफ व्यू से ज़रूरी नहीं है, बट आप लोग जान लीजिए। अच्छा, ये तो थी मिथिकल ओरिजिन। अब थोड़ा हिस्टोरिकल बातें कर लेते हैं कि जो ये वीरभद्र थे, यानी कि हेमकरण के पिताजी, ये गहड़वाल डायनेस्टी के सामंत हुआ करते थे बनारस में। और गहड़वाल डायनेस्टी के बारे में आपने सुना होगा, इसी डायनेस्टी के एक राजा थे जयचंद, जिन्होंने पृथ्वीराज चौहान को धोखा दिया था, ऐसा कहा जाता है, ठीक है। तो ये गहड़वाल डायनेस्टी के एक्चुअली ये सामंत थे, इनका बेटा था हेमकरण। और हिस्टोरिकल अकाउंट्स की आप बात करें तो हेमकरण काफ़ी समय तक महरौनी, जो ललितपुर ज़िले में आता है, बुंदेलखंड का ही पार्ट है, महरौनी में काफ़ी समय तक खांगड़ डायनेस्टी के सामंत के रूप में काम किया इन्होंने। उस समय खांगड़ डायनेस्टी बुंदेलखंड पर राज करती थी, जिनका कैपिटल हुआ करता था गढ़कुंदर। तो एज अ सामंत ये काफ़ी समय तक महरौनी नामक स्थान पर थे, ठीक है। अब आ जाते हैं कि ये बुंदेला डायनेस्टी शुरू कहाँ से हुई। One of the Pancham's three son Sohan Pal is believed to have wrested Garhkundar from Khangars in the middle of fourteen century AD. लगभग थर्टीन फोर्टी सेवन में, यानी मिडिल ऑफ फोर्टीन सेंचुरी, हेमकरण का सबसे बड़ा बेटा सोहन पाल, इसने गढ़कुंदर पर अटैक किया और गढ़कुंदर पर कब्जा जमा लिया। अब यहाँ से शुरू होती है बुंदेला डायनेस्टी। तो बुंदेला डायनेस्टी के संस्थापक अगर कोई पूछे तो ये होगा सोहन पाल, ठीक है। अब सोहन पाल ने जो है खांगर्स को हरा दिया और गढ़कुंदर पर कब्जा कर लिया। लगभग सौ डेढ़ सौ साल तक बुंदेलास की राजधानी गढ़कुंदर ही थी। But later on in fifteen zero one Rudra Pratap Singh, descendant of Sohan Pal, shifted his capital from Garhkundar to Orchha.
सोहन पाल के वंशज रुद्र प्रताप सिंह ने गढ़कुंदर से अपनी कैपिटल चेंज कर ली ओरछा में, because Orchha was safer than Garhkundar, right. और अगर बोला जाए तो ओरछा के पहले राजा कौन थे, पहले बुंदेला राजा कौन थे, अगर ऐसा सवाल पूछा जाए तो वो थे रुद्र प्रताप सिंह, ठीक है। रुद्र प्रताप सिंह को जो सक्सीड किया भारती चंद ने, उनके बेटे थे। He captured Chanderi and in 1545 tried to stop Sher Shah Suri from attacking Kalinjar, albeit unsuccessfully. 1545 में इन्होंने शेर शाह सूरी को कलिंजर कैप्चर करने से रोका, बट वो अनसक्सेसफुल हुए, ठीक है। भारती चंद का ये योगदान था कि इन्होंने चंदेरी को भी बुंदेला एम्पायर में मिला लिया था। तो अब देखिए बुंदेला एम्पायर धीरे धीरे एक्सपेंड होगा और कंसोलिडेट होगा। अब भारती चंद के बाद आ गया मधुकर शाह। मधुकर शाह का मेन एम ये था कि अपनी किंगडम को, अब बुंदेला किंगडम को एक्सपेंड करना। उस समय सेंट्रल एडमिनिस्ट्रेशन किसके हाथ में थी? अकबर के हाथ में, मुगल डायनेस्टी, अकबर, और वो भी अपने एक्सपेंशनरी मोड पे था। तो अकबर ने ग्वालियर पर कब्जा कर लिया था। अब ग्वालियर के बाद नेक्स्ट डेस्टिनेशन अकबर का था ओरछा। तो अकबर ने क्या किया कि अपने गवर्नर जनरल सादिक खान को ओरछा में भेजा और सादिक खान ने मधुकर शाह को परास्त कर दिया। मधुकर शाह चले गए ग्वालियर। हालांकि ग्वालियर में गए उन्होंने कुछ परगना जो है ग्वालियर के जीत लिए, लेकिन फाइनली जो है उनको मुगल आर्मी ने जो है खदेड़ दिया और वो वापस अपनी ज़िंदगी नरवर के जंगलों में उन्होंने बिताया। तो यही लिखा है पहले वाले पैराग्राफ में, Raja of Orchha 1554 to 1592 increased the kingdom's territories and challenged Akbar's authority. The Mughal forces invaded Orchha for the first time in 1577 when Sadiq Khan managed to take Orchha after a severe fight. Sadiq Khan military commander था अकबर का, उसने ओरछा पे अटैक किया, ओरछा पे कब्जा कर लिया। In 1591 the Raja seized some parganas near Gwalior and was attacked and defeated by imperial troops, forcing him to flee to the jungles of Narwar where he died. Narwar यानी शिवपुरी के जंगलों में उन्हें जाना पड़ा और जहाँ पे उनकी मृत्यु हो गई, ठीक है। Madhukar Shah however was religiously inclined and converted the palace built by Rudra Pratap Singh into temple. Rudra Pratap Singh ने जो अपने लिए जो महल बनवाया था उसको मधुकर शाह ने कन्वर्ट कर दिया टेम्पल में। उस टेम्पल का नाम है राम राजा टेम्पल, जो बहुत ही इंपॉर्टेंट टेम्पल है ओरछा का। यहाँ पे भगवान राम को राजा के रूप में पूजा जाता है, ना कि भगवान के रूप में। तो Ram Raja temple very important temple. एक टेम्पल और उन्होंने शुरू किया था बनाना, लेकिन वो बना नहीं पाए पूरा। टेम्पल का नाम है चतुर्भुज टेम्पल, ठीक है। बाद में इनके जो पुत्र थे उन्होंने बनाया इस टेम्पल को, ठीक है, वीर सिंह देव ने कंप्लीट किया, लेकिन चतुर्भुज टेम्पल का इनिशिएशन जो है मधुकर शाह ने शुरू कर दिया था।
अच्छा, मधुकर शाह के समय एक चीज़ और चल रही थी। वैसे तो मधुकर शाह के कई सारे बच्चे थे, लेकिन दो बच्चे, राजा राम शाह और राजा बीर सिंह देव बुंदेला, ये दोनों राजा बनना चाहते थे। बुंदेलखंड किंगडम काफ़ी बड़ा हो रहा था, हमीरपुर, झांसी वाला एरिया, खजुराहो वाला एरिया, ये सब बुंदेलखंड एम्पायर में आ चुका था। तो जब क्या होता है, कोई एम्पायर एक्सपेंड होने लगता है तो उस पर राज करने की चाहत रखने वाले लोगों की संख्या बढ़ जाती है। और यही इंटेंशन जो है इनके भी थे, राजा राम शाह और राजा बीर सिंह देव। राजा राम शाह उम्र में बड़े थे तो भाई उनको तो था ही कि हाँ उनको राजा बनना चाहिए, पर सेम एस्पिरेशन बीर सिंह देव बुंदेला के अंदर भी थी। अब देख लेते हैं उस टाइम सेंट्रल एडमिनिस्ट्रेशन में क्या चल रहा था। अकबर, अकबर का बेटा जहांगीर, जहांगीर के दो बच्चे खुसरो और खुर्रम। खुर्रम आगे जाके शाहजहां बनते हैं, ठीक है। अकबर चाहता था कि भाई इसके बाद राजगद्दी कौन संभालेगा, खुसरो। यानी अब चाहता था कि अपन इनका पोता राजगद्दी संभाले, ना कि सलीम यानी कि जहांगीर। ये बात जहांगीर को बहुत नागवार गुजरी कि भाई अकबर का बेटा है और इतना बड़ा अंपायर, मुगल एम्पायर तो संभालने वाला तो जहांगीर ही होना चाहिए। इस इंटरनल टसल का फ़ायदा बीर सिंह बुंदेला ने उठाया और बीर सिंह बुंदेला जहांगीर की मदद करने लगा किंगडम को अपनाने में। प्लस जहांगीर के जो भी विरोधी थे, फॉर एग्जांपल अबू फजल, जो सबसे बड़े विरोधी थे जहांगीर के, वो चाहते थे कि खुसरो बने राजा। तो बीर सिंह बुंदेला ने क्या किया कि अबू फजल का मर्डर करवा दिया। बाद में जहांगीर राजा बन गए, राजगद्दी मिल गई जहांगीर को, और इधर बीर सिंह बुंदेला को भी राजा बना दिया गया ओरछा का। तो you scratch my back I scratch yours, ये वाला कॉन्सेप्ट बिल्कुल सटीक बैठा, ठीक है। तो इस तरह महाराजा बीर सिंह देव जो है ओरछा के राजा बने। हालांकि उनके बड़े भाई राजा राम शाह भी ओरछा के राजा रहे हैं तब तक जब तक मुग़ल एम्पायर जहांगीर के हाथ में नहीं आ गया। जैसे ही मुग़ल एम्पायर जहांगीर के हाथ में आया, वैसे ही राजा राम शाह को डिपोज किया गया चंदेरी में, और ओरछा का राजपाट बीर सिंह देव को मिल गया। यही चीज़ इसमें लिखा गया है, he was contemporary of Mughal emperor Jahangir when Akbar son Salim, later known as Jahangir, rebelled, a son of Madhukar Shah Bir Singh sided with Salim and arranged to kill Abu Fazl, a high ranking adviser of Akbar. ठीक है, अबू फजल को मरवा दिया गया क्योंकि अबू फजल जो है सबसे बड़ा इम्पेडिमेंट था जहांगीर के लिए कि वो राजा बने। वो अबू फजल कभी भी नहीं चाहता था कि जहांगीर राजा बने, और अबू फजल का की बहुत बात मानता था अकबर। नवरत्न में था अबू फजल जो है एडवाइज़र था अकबर का, राजकवि भी था, तो बहुत सारी चीज़ें थी। अच्छा, राजा बीर सिंह बुंदेला ने क्या किया कि बहुत सारे आर्ट एंड आर्किटेक्चर के लिए बहुत सारे काम किए, प्लस इन्होंने बुंदेला एम्पायर को भी बढ़ाया। ठीक है, बुंदेला एम्पायर जो है काफ़ी बढ़ चुका था उस समय, दतिया तक पहुंच गया था, खजुराहो भी बुंदेला एम्पायर में आता था, उधर हमीरपुर भी आता था बुंदेला एम्पायर में, प्लस झांसी वाला एरिया को भी कैप्चर कर लिया गया था। तो मतलब काफ़ी बड़ा एम्पायर बन चुका था तब तक।
और as a ruler he built the twin forts of Orchha and Datia. He completed the Chaturbhuj temple and built Jahangir Mahal in fort at Orchha. Orchha में एक जहांगीर महल है, वो भी राजा वीर सिंह बुंदेला ने ही बनाया। इसका पता हमें कैसे चलता है कि भाई जहांगीर महल किसने बनाया? तो जहांगीर नामा में ये जो जहांगीर की ऑटोबायोग्राफी है, उसमें उन्होंने खुद लिखा था कि जहांगीर महल उनके नाम में बनाया गया। ठीक है। अब वीर सिंह बुंदेला के बाद आ जाते हैं। हालाँकि वीर सिंह बुंदेला तब तक ही राजा थे जब तक जहांगीर जो है मुग़ल एम्पायर का मालिक था। जहांगीर के बाद शाहजहां आ गया और फिर वीर सिंह बुंदेला को हटा दिया गया। His son Jujhar Singh succeeds him while another son Bhagwan Rao forms his own kingdom at Datia and yet another son Hardaul forms his own kingdom at Badagaon. तो इस तरह से जो है वीर सिंह बुंदेला के जो जितने भी बेटे थे, जूझर सिंह, हरदौल, इन सबने अपना अपना एम्पायर बना लिया। अब बुंदेला एम्पायर जो है अब पूरी तरह से एक्सपेंड हो चुका था वीर सिंह बुंदेला के रेन में, और जब एम्पायर जो है पीक पे होता है तो फ्रेगमेंट होना शुरू हो जाता है। ठीक है, तो फ्रेगमेंटेशन बुंदेला किंगडम में भी हुआ। अच्छा, वीर सिंह बुंदेला के जो सक्सेसर थे जैसे जूझर सिंह या हरदौल या भगवान राव, ये लोग इतने कॉम्पिटेंट रूलर नहीं थे। एम्पायर तभी फ्रेगमेंट होता है, एम्पायर तभी टूटता है जब कोई रूलर कॉम्पिटेंट ना बचे। ठीक है, हर रूलर के बारे में पढ़ना ज़रूरी नहीं है क्योंकि एग्ज़ाम पॉइंट ऑफ व्यू से भी ये रिलेवेंट हो जाएगा, कोई ज़रूरी नहीं है इसका। मेन चीज़ इसमें आती है महाराजा छत्रसाल, जिन्होंने बुंदेला एम्पायर को दोबारा से रिवाइव किया। और अगर एग्ज़ाम पॉइंट ऑफ व्यू से कोई चीज़ ज़रूरी है तो महाराजा छत्रसाल ही ज़रूरी है। ठीक है, तो इसके बारे में हम लोग थोड़ा डिटेल में पढ़ते हैं। तो डिस्कस करते हैं महाराजा छत्रसाल को। In the late seventeen century there arose one of the Bundelkhand's great historical figure Maharaja Chhatrasal, founder of an independent kingdom and a second line of Bundela rulers. Chhatrasal first overcame the Gond ruler of Panna and apparently gained access to the region's precious diamonds. जैसा कि मैंने आपको बताया कि बुंदेला एम्पायर जो है फ्रेगमेंटेड हो चुका था, टूट चुका था, तो इस बुंदेला एम्पायर को रिजुविनेट करने का काम महाराजा छत्रसाल ने किया। इन्होंने जो है सबसे पहले पन्ना पे कैप्चर किया। पन्ना उस समय जो है गोंड रूलर, गोंड रूलर्स के अधीन था। गोंड जो है वैसे भी कमज़ोर हो चुके थे दुर्गावती के मृत्यु के बाद। अकबर ने गोंड, गोंड रूलर्स की ताकत को बहुत ही कमज़ोर कर दिया था। वो काफ़ी मतलब फ्रेगमेंटेड रीजन्स में बचे हुए थे वो। तो पन्ना में गोंड रूलर्स को हराना बहुत ही आसान था। ठीक है, अब ये महाराजा छत्रसाल थे कौन और ये कहाँ से आए?
तो महाराजा छत्रसाल जो है चंपत राय के बेटे थे। चंपत राय जो है बीर सिंह बुंदेला की आर्मी में थे। बाद में इन्होंने औरंगज़ेब की आर्मी को भी सर्व किया। चंपत राय के पुत्र थे छत्रसाल, ठीक है। ये कोई राजघराने से नहीं थे, ये एक मिलिट्री जनरल के बेटे थे। छत्रसाल ने जो है अपना करियर शुरू किया। He started off as a soldier in Mughal army. Mughal army में ये सोल्जर थे छत्रसाल। बाद में ये छत्रपति शिवाजी से मिले अपने डेक्कन कैंपेन के दौरान, और ये छत्रपति शिवाजी महाराज से मिले और उनसे बहुत ज़्यादा इंस्पायर हुए, और उन्होंने उनकी भी ये एस्पिरेशन हुई कि वो भी अपना किंगडम बनाए, ठीक है। वो मुग़ल आर्मी को सर्व ना करें, वो अपना खुद का किंगडम बनाए, राइट। अच्छा, उस समय औरंगज़ेब का मेन एम क्या था? औरंगज़ेब का मेन एम था डेक्कन पे कब्जा करना और मराठाओं को हराना। तो औरंगज़ेब की नज़र बुंदेलखंड पर नहीं थी। ये मौका अच्छा था, मौके का फ़ायदा उठाया राजा छत्रसाल ने और पन्ना पर कैप्चर कर लिया, ठीक है। जब पन्ना पर capture, Chhatrasal made Panna the capital of his kingdom in 1675 and he expanded his kingdom to Chitrakoot, Chhatarpur and Panna on the east and Gwalior on the west and from Kalpi in the north to Sagar, Garhkota, Damoh in the south. Panna को कैप्चर किया, अपनी खुद की आर्मी बनाई, जो छोटे बुंदेला राजा थे उनको अपने अधीन किया और ये सारा रीजन जीत लिया उन्होंने। छतरपुर, चित्रकूट, कुछ पोर्शन ग्वालियर का, सागर वाला पूरा रीजन। अब एक कंसोलिडेटेड बुंदेला एम्पायर था जिसके राजा थे Chhatrasal. And he launched a series of successful assaults into Mughal, ठीक है। और ये सारी चीज़ें उस समय के कंडीशन भी ऐसा था कि ये सब कुछ राजा छत्रसाल को फेवर भी कर गया। क्यों? क्योंकि औरंगज़ेब की जब मृत्यु हुई 1707 में, 1707 में, तो उसके बाद दिल्ली में जो भी रूलर्स आए they were very weak and incompetent. अच्छा, बाद में दिल्ली का रूलर बना मोहम्मद शाह रंगीला, ठीक है। मोहम्मद शाह रंगीला बाद में दिल्ली का रूलर बना और उस समय मोहम्मद खान बंगश इलाहाबाद का गवर्नर हुआ करता था and he attacked Raja Chhatrasal. However, as he expanded his territory into district of Jhansi, the Mughal governor of Allahabad Muhammad Khan Bangash counter attacked and compelled Chhatrasal to seek help from other great power of that time. इस टाइम तक क्या था कि जो छत्रसाल राजा थे वो काफ़ी ओल्ड हो चुके थे और वो अपना एम्पायर कंटिन्यूअसली एक्सपेंड कर रहे थे। जब वो झांसी पे, मतलब झांसी पे उन्होंने जब कब्जा करना चालू किया, तब मोहम्मद खान बंगश जो मोहम्मद शाह रंगीला का गवर्नर था, उसने अटैक कर दिया राजा छत्रसाल पर।
और राजा छत्रसाल ने हेल्प मांगी किससे? पेशवा बाजीराव प्रथम से। और मराठा उस समय बहुत एक स्ट्रॉन्ग पावर थे। मुगल के बाद अगर वो कोई वैक्यूम किसी ने भरा है तो मराठाओं ने ही भरा है, right. So he sought help from Peshwa Bajirao in Pune. Maratha armies helped the Bundelas deliver a humble defeat to Bangash in 1729 and before he died two years later. Chhatrasal conferred one third of his kingdom to Peshwa. Of what remained, he divided it among his numerous sons. Peshwa Bajirao ने हेल्प तो कर दी छत्रसाल की, लेकिन बदले में उनके किंगडम का वन थर्ड पोर्शन मांग लिया। ठीक है, तो वन थर्ड जो है मराठाओं को देना पड़ा, प्लस छत्रसाल के जितने भी बच्चे थे उनमें बाकी का किंगडम उनमें डिवाइड हो गया। तो एक बार बुंदेला एम्पायर कंसोलिडेट तो हुआ, लेकिन वापस फ्रेगमेंट हो गया। छत्रसाल के मृत्युपरांत बुंदेला एम्पायर छोटे छोटे टुकड़ों में बट गया। अब वन थर्ड एम्पायर तो पेशवा बाजीराव ले ही चुके थे महाराजा छत्रसाल से। तो इस एरिया, जब वन थर्ड एरिया पेशवाओं के पास है तो मराठाओं का बहुत ज़्यादा इंट्रूजन होने लगा बुंदेला एम्पायर में। बुंदेला एम्पायर वैसे भी अब फ्रेगमेंटेड हो चुका था, टूट चुका था, ठीक है, प्लस मराठाओं का इंट्रूजन, तो सिचुएशन और वर्स हो गई। The decline of Bundela house of Orchha started with the coming of Marathas to North India. The Peshwa Balaji Baji Rao on his Bengal campaign in December 1741 came to Orchha and desired a fort in Bundelkhand. The Marathas were far away from their base in Satara and Pune. Actually Maratha क्या करना चाह रहे थे कि उनका जो बेस था वो पुणे और सतारा में था। उन्हें पूरे इंडिया भर में रेड करनी होती थी। कभी इन्हें आगरा में लड़ाई करनी है, कभी दिल्ली रेड करना है, कभी कल्पी रेड करना है, कभी बंगाल रेड करना है। तो उन्हें एक उन्हें एक बफर एरिया चाहिए था, उन्हें एक फोर्ट चाहिए था कि भाई एक हमारा एक बेस यहाँ पे है, हम यहाँ से डायरेक्टली रेड करेंगे जब हमारा हमारी मर्ज़ी होगी, नहीं तो बहुत लंबा पड़ेगा ना, पुणे और सतारा से वो बंगाल जा रहे हैं। तो उनको एक बेस चाहिए था, तो वो बेस बन गया बुंदेलखंड। ठीक है, यही लिखा हुआ है, they were looking for a fort and cantonment from where in easy marches they could go to Agra, Delhi, Kalpi, Kanpur, Banda and Allahabad. The fort of Jhansi built by Maharaja Bir Singh Deo fitted their requirement and they took it away from the Orchha state. तो इन्होंने क्या किया कि जो बीर सिंह बुंदेला ने जो झांसी में जो किला बनाया था, झांसी को सेपरेट स्टेट बना दिया मराठाओं ने। कुछ पोर्शन काट लिया उन्होंने ओरछा से, कुछ पोर्शन दतिया से, और झांसी को एक स्टेट बना दिया गया। और ये झांसी स्टेट इंडिपेंडेंट स्टेट रहा है फ्रॉम 1750 टू 1857। बाद में 1857 के बाद तो आपको मालूम ही है कि झांसी जो है फिर प्रिंसली स्टेट बन गया।
तो the fort of Jhansi built by Maharaja Bir Singh Deo fitted their requirement and they took it away from Orchha state. The state of Jhansi was created between the states of Datia and Orchha by taking territories from both the states. तो वही जैसा कि मैंने बताया कि कुछ पोर्शन ओरछा से ले लिए और कुछ पोर्शन जो है दतिया से ले लिए, एक झांसी स्टेट बना दिए गए और झांसी में जो ऑलरेडी किला बना हुआ था उसी को फोर्टिफाई कर लिया, उसी को अपना बेस बना लिया, ठीक है। फिर इसमें ये बताया जा रहा है कि the parganas of Karera, Dinara, Jhansi, Bawra Sagar and Mau Ranipur were taken away from Orchha and included in the state of Jhansi, ठीक है। तो मराठास जो है पूरी तरह से बुंदेलखंड पर आ चुके थे, उन पर कब्जा जमा चुके थे। तो देखिए कुछ ऐसी स्थिति थी। ये है अपना बुंदेलखंड का मैप। आप देख सकते हैं कि बुंदेला एम्पायर उस समय कितना बड़ा हुआ करता था। इन्होंने झांसी में अपना बेस बना लिया मराठाओं ने। अब वो आराम से आगरा, नई दिल्ली अब उनके रीच में है, नहीं तो उन्हें पुणे से आना पड़ता। ऑल राइट, तो ये है पूरा सिस्टम। अब आप ये देख सकते हैं बुंदेलखंड का मैप। कुछ पोर्शन इन्होंने ले लिया दतिया से और कुछ पोर्शन इन्होंने ले लिया ओरछा। उस समय ओरछा आज की डेट में तो टीकमगढ़ है, अब तो खैर निवाड़ी भी आ गया है, है ना। तो कुछ पोर्शन जो है इस Orchha state, erstwhile Orchha state से ले लिया, कुछ पोर्शन दतिया से ले लिया और अपना झांसी बना दिया। ऑल राइट, अब चलिए इसको कंक्लूड करते हैं। Towards the start of nineteen century Maratha power started crumbling, in fighting among Marathas made the situation worse. Nineteen century तक आते आते मराठा पावर भी काफ़ी वीक होने लगी। एक तो मराठास के अंदर ही लड़ाइयाँ बहुत ज़्यादा थी, होलकर जो है सिंधिया से लड़ते रहते थे, प्लस जो पेशवाज थे जो पुणे में थे वो भी अब काफ़ी इनकॉम्पिटेंट थे, प्लस एक नई पावर बहुत तेज़ी से उभर रही थी, वो थी ब्रिटिशर्स, ठीक है। ब्रिटिशर्स और मराठाओं के बीच में लड़ाई भी हुई, तीन तीन एंग्लो मराठा वॉर हुए और हर एंग्लो मराठा वॉर युद्ध में मराठाओं को हमेशा नुकसान हुआ। तीसरे एंग्लो मराठा वॉर के बाद एक ट्रीटी साइन हुई 1818 में, जिसके तहत मराठाओं को अपनी सारी टेरिटरीज जो उनके पास थी बुंदेलखंड में वो ब्रिटिशर्स को देनी पड़ी, ठीक है। तो वो अब ट्रीटी जो है ब्रिटिश इंडिया का हिस्सा बन चुका था। प्लस जो सनाड स्टेट्स थे, मतलब जो प्रिंसली स्टेट्स थे, उनको कंबाइन करके एक एजेंसी बना दी गई, बुंदेलखंड एजेंसी, और एक पॉलिटिकल एजेंट को नियुक्त कर दिया गया जो गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया के द्वारा अपॉइंट किया जाता था, ठीक है। भाई बुंदेलखंड रीजन में जो मराठाओं का जो शासन था वो तो वो टेरिटरीज तो ब्रिटिशर्स के पास चली गई, बाकी जो प्रिंसली स्टेट्स थे कुछ सब्सिडियरी अलायंस में चले गए, झांसी के ऊपर डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स तक लगाया गया, ठीक है, और सारी चीज़ें ब्रिटिशर्स के पास आ गई, सारे किंगडम। और जो बाकी जो छोटे-छोटे किंगडम बचे जैसे अजयगढ़ और छतरपुर किंगडम, उनको प्रिंसली स्टेट बना दिया गया। और इन प्रिंसली स्टेट्स को कंबाइन कर दिया गया और बुंदेलखंड एजेंसी का नाम दे दिया गया। ठीक है, बुंदेलखंड एजेंसी को कौन देखेगा? एजेंट टू गवर्नर जनरल देखेगा। तो इस तरीके से एक प्रॉस्पेरस बुंदेला एम्पायर जो है वो प्रिंसली स्टेट्स में तब्दील हो गया। इन सब चीज़ों के बारे में अच्छे से देखने के लिए हमारे, हमने वीडियो बना रखा है Formation of Madhya Pradesh, आप आराम से देखिए, इसका लिंक भी है नीचे, मैं ड्रॉप कर दूंगा। प्लस आपको अगर ये जानना है कि मराठास कैसे वीक हुए और सिंधिया और होलकर्स के बीच आपस में क्या टसल चल रही थी, तो उसके लिए भी हमने पूरा वीडियो बना के रखा है, ये आपको दिख रहा होगा स्क्रीन पे, HISTORY OF SCINDIA DYNASTY, इसका भी लिंक मैं डाल दूंगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, उसको भी आप क्लिक करें और देखें। और इन टोटलिटी में कोई भी चीज़ पढ़ें, सिर्फ बुंदेला एम्पायर ना पढ़ें, पहले Formation of Madhya Pradesh पढ़ें, आपको सारी बुंदेलखंड एजेंसी, बघेल, बघेलखंड एजेंसी सब कुछ समझ में आएगा आपको। फिर Scindia Dynasty के बारे में पढ़ें, फिर Bhopal State के बारे में पढ़ें और फिर बुंदेला एम्पायर के बारे में पढ़ें। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। ये थी आपकी बुंदेला डायनेस्टी। इस तरह से बुंदेला एम्पायर जो बहुत ही प्रोमिनेंट एम्पायर था वो प्रिंसली स्टेट में बदल के रह गया। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ इसको लाइक करें, शेयर करें, शेयर कीजिए आप जितने ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को फैला सकते हैं फैलाइए। यहाँ पे आपको सारे वीडियोस फ्री ऑफ कॉस्ट मिलेंगे, आपको कोई कोर्स ख़रीदने की ज़रूरत नहीं है। This is all free for you, so please at least share and like. मैं मिलूँगा आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।